आज हम बनाने वाले हैं बाज़ार जैसा खस्ता नमक पारे परत वाले। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं या हल्की फुल्की आपको भूख हो तो आप इसे लेके खा सकते हैं। नमक पारे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बड़ा सा परात और इसमें हम मैदा ले लेंगे। जितना आपको बनाना है उतना ही आप मैदा लीजिए। इसमें डालेंगे मंगरैल एक चम्मच, जिसे कलौंजी भी कहते हैं, और एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन के साथ हम जीरा डालेंगे आधा चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। नमक पारे में ज़्यादा नमक हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है, तो हम थोड़ा सा ही नमक डालें। रिफाइंड डालेंगे हम। रिफाइंड डाल के अच्छे से मिला लेंगे। बिल्कुल अच्छे तरह से इसको मिलाना है। जैसे ये मिल जाएगा थोड़ा अलग दिखने लगेगा और बांधने पे मुट्ठी इस तरह से बांधने लगेगा तो हम समझेंगे अच्छे से मिल गया है। अब इसको हम आटा लगा लेंगे। हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगा लेंगे। हम एक बार पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आटा गीला भी हो जाएगा, अंदाज़ा नहीं मिलेगा तो। तो मैंने यहाँ बिल्कुल अच्छे तरह से आटा गूँथ लिया है। अब इसको हम रख देंगे बीस मिनट के लिए सेट होने के लिए। फिर बीस मिनट बाद हम चेक करेंगे। अब इसे फिर हम तोड़ तोड़ के बिल्कुल आटा को अच्छे तरह से गूँथ के मुलायम कर देना है। उसके बाद से हम रोटी बेलेंगे। तो हम इस तरह से बोर्ड लेंगे जिस पे भी आप रोटी बनाते होंगे। आटा को हम चिकना कर लेंगे और चिकना करने के बाद हम इसे चाकू से काट लेंगे। हम सारा इसी तरह से चाकू से काट लेंगे और बाकी को हम ढक के रखेंगे और एक लोई लेंगे। बाकी आटे को खुले में रखेंगे तो आटा सूख जाएगा और पपड़ी जम जाएगा तो उसका अच्छे से रोटी नहीं बेल पाएँगे। रोटी को ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। हम ना ज़्यादा मोटा बेलेंगे ना ज़्यादा पतला बेलेंगे, हम ठीक इसी तरह से बेलेंगे। अगर ये ज़्यादा मोटा हो जाएगा तो तलने में ज़्यादा टाइम लगेगा। और रोटी बेलने के बाद हम इसका लेप बनाएंगे। मैंने यहाँ लिया कटोरी में रिफाइन, इसमें डालेंगे मैदा। मैदा डालकर हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे इसको। जब इसे अच्छे से पेस्ट बना लेंगे तब ये बटर जैसा दिखने लगेगा। अब हम एक चम्मच से उठाएंगे और रोटी पर रखेंगे। रखने के बाद हम हाथ से अच्छे से मिला लेंगे चारों तरफ। अब मिलाने के बाद हम एक साइड से इस तरह से रोल बना लेंगे और बिल्कुल टाइट बनाना है, ढीला नहीं बनाना है। और इस तरह से चिकना कर देंगे, जो अंदर हवा होगा वो निकल जाएगा। चाकू से अब हम लोई काट लेंगे और ये देखिए कितना बढ़िया अंदर से परत बना है। अब इसको हम एक साइड में कर देंगे और एक उठाएंगे इसमें से गदोरी से हम पेड़ा की तरह बना लेंगे। इसी तरह से हम सारा बना के तैयार कर लेंगे। अब एक हम लेंगे लोई, इसे पूड़ी की तरह बेल लेंगे। मैं दो पूड़ी बना कर दिखा रही हूँ आपको कि कैसे बनेगा। मैंने यहाँ दो पूड़ी बेल लिया है। इस पे लगाएंगे फिर हम लेप, इस पे हम अच्छे से फैला देंगे। जैसे हम पराठा फोल्ड करते हैं ना, उसी तरह से इसको फोल्ड कर देना है तीन कोन में। और फोल्ड करने के बाद हम इसे छेद कर देंगे ताकि जब हम तले इसको तो फूले ना। अगर छेद नहीं करेंगे तो ये पूड़ी की तरह फूल जाएगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा। बाकी को भी हम इसी तरह से बना लेंगे।
हमने यहाँ तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और तेल जैसे अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस को धीमा कर देंगे। उसके बाद से एक एक करके हम सारा डाल देंगे। जितना आएगा उतना ही हम डालेंगे, नहीं तो फिर हम दोबारा डालेंगे। और डालने के बाद हम इसे चार मिनट के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पे। जैसे जैसे ये पकता जाएगा वैसे वैसे ऊपर की तरह आता जाएगा और तैरने लगेगा और कलर भी इसका सफ़ेद दिखने लगेगा। तो फिर हम चार मिनट बाद इसे हम पलट देंगे। फिर हम चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर चार मिनट बाद इसे हम पलटेंगे और बीच बीच में इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे। तो हमें पंद्रह से बीस मिनट लगेगा इसको तलने में। बिल्कुल धीमी आंच पे तलना है। अगर तेज़ आंच पे आप तलेंगे तो ये काला पड़ जाएगा और ये अच्छा कलर नहीं आएगा। तो हमने यहाँ बिल्कुल अच्छे तरह से तल लिया है। कलर भी देखिए कितना बढ़िया आ गया है। अब इसको हम छान लेंगे। बाकी को भी हम छान लेते हैं। हम इसी तरह से हम सारा तल के तैयार कर लेंगे। ये नमक पारे बन के तैयार है परत वाले। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।